StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कल हमारी जो स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है ISRO, एक ऐसा कदम लेने जा रही है जिससे हम सबको प्रेरणा लेनी चाहिए। आपको याद होगा लास्ट टाइम Chandrayaan 2 ये फेल हो गया था, उससे जो लैंडर है और जो रोवर है उसको चांद पर उतारना था वो नहीं जा पाया। कहीं ना कहीं उसको पीछे छोड़ते हुए हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और Chandrayaan-3 को कल लॉन्च किया जाएगा। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपसे चर्चा करूंगा कि आखिरकार भारत पहला देश कैसे बनने जा रहा है चांद पर कुछ अनोखा करने के लिए, क्योंकि पहली बार ऐसा होगा कोई देश चांद के सदर्न जो पोल है, जो साउथ पोल है, वहां पर लैंड करेगा। या आप देख सकते हो Chandrayaan-3 will be the first lander to land on moon's south pole. ये सक्सेस होना पूरे दुनिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, हम सबके लिए तो है ही है, पूरे दुनिया के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है। वो मैं सब कुछ आपको इसके अंदर डिटेल से बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, 3 और नए लाइव बैचेस लॉन्च किया जा रहा है StudyIQ के द्वारा। प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच अगर आप लेना चाहते हैं तो सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। इसके अंदर मैं आपको बता दूं, प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है, सारे क्लासेस लाइव होते हैं, वन टू वन मेंटरशिप मिलता है, टेस्ट सीरीज होता है। मतलब कहने का मतलब है कि आपको और कुछ भी लेना की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिंपली ये कोड इस्तेमाल करना है और आपको एडमिशन लेना है। और इसके अलावा यूपीपीएससी और बीपीएससी का कॉम्बो भी चल रहा है, आप चाहो तो ले सकते हो। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली होने क्या जा रहा है। देखिए कल जो है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को दोपहर में लगभग 2:30 बजे के आसपास जो Chandrayaan-3 mission है, जो कि भारत का तीसरा लूनर मिशन है, उसको लॉन्च किया जाएगा। पहला हम सबको याद है, जो पहला मिशन था वो चांद का बेसिकली आप कह सकते हैं जो ऑर्बिट होता है उसको ही हमने लॉन्च किया था, जो कि सक्सेस हुआ था। लेकिन जो दूसरा वाला था 2019 में Chandrayaan 2 mission हमने लॉन्च किया था, उसमें हमने ऑर्बिटर तो हासिल कर लिया था, लेकिन उसको जो हमें लैंड कराना था और जो रोवर उस पर चलाना था चांद के ऊपर, वो हम नहीं कर पाए थे। लेकिन उसको हम पीछे छोड़ते हुए, जैसा मैंने बताया कि कुछ वैसा ही मिशन Chandrayaan-3 में होने जा रहा है ताकि उसमें हम सक्सेस हासिल कर सकें। अब सबसे पहला तो क्वेश्चन यहां पर आपके मन में यह आना चाहिए, कल जब ये लॉन्च किया जाएगा मिशन तो क्या हम तुरंत चांद पर पहुंच जाएंगे या फिर कुछ समय लगेगा? बिल्कुल समय लगेगा। आपको याद होगा मार्स में पहुंचने में तो बहुत कई महीने लग गए थे, चांद में बहुत महीने नहीं लगेंगे, लगभग एक महीने के अंदर हम पहुंच जाएंगे। कहने का मतलब यह है कि पृथ्वी से कल जब ये लॉन्च होगा तब लगभग एक महीने के बाद ये चांद के ऑर्बिटर में हम पहुंच जाएंगे। चांद का जो ऑर्बिट होता है वहां पर हम पहुंच जाएंगे। और लगभग 10 दिन के और बाद में, मतलब आप कह सकते हैं 23 अगस्त के आसपास जो लैंडर है उसको लैंड किया जाएगा चांद के ऊपर। चांद के ऊपर जो लैंडर होता है उसको लैंड कराया जाएगा और जो रोवर है, मतलब कि जो चक्के लगे होते हैं जिस गाड़ी में, वो आपका रोबोट जो है उसको वहां पर चलाने की कोशिश की जाएगी। तो वो लगभग 23 अगस्त के आसपास होगा, ये बस ध्यान में रखिएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, यहां पर इंपॉर्टेंट यह है कि जो हम लैंडर लैंड कराएंगे चांद पर, वो कहां पर लैंड होने वाला है। ये बेसिकली लैंड होगा साउथ पोल में। देखिए अगर आप इस मैप को, ये जो पूरा चांद का आपको देखने को मिल रहा होगा, इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि अभी तक ज्यादातर जो मिशन है, और आपको पता ही है या तो यूएसएसआर रशिया ने किया है या फिर यूएसए ने किया है। या आप देखोगे ना तो चांद का जो इक्वेटोरियल रीजन है, ये जो बीच वाला रीजन है, या फिर थोड़ा सा नदर्न साइड में या फिर सदर्न साइड में आपको देखने को मिलेंगे। अभी तक कोई भी ऐसा मिशन नहीं है जिसमें सदर्न साइड में जो साउथ पोल होता है यहां पर लैंड कराया गया हो। भारत का मिशन पहला बनने जा रहा है। अगर हम ये लैंड करा देते हैं तो भारत पहला देश बनेगा जिसने साउथ पोल पर जो लैंडर है उसको लैंड कराया हो। और आप में से अगर कई लोग सोच रहे हैं कि क्या और कोई देश ने चांद पर लैंड करा नहीं कराया, ऐसा नहीं है। देखो चाइना ने भी कराया है, लेकिन चाइना का जो लैंड हुआ था ना वो चांद के फा, फार साइड पे था, मतलब चांद का जो जस्ट पीछे वाला साइड होता है जहां पर सूरज की रोशनी जो है एक प्रकार से पहुंचती तो है, लेकिन क्या है ना कि वो हमें दिखता नहीं है, फेस नहीं होता है। मतलब हमें, क्योंकि चांद इस तरह से फेस करता है पृथ्वी को कि हमें एक ही साइड ऑफ द मून दिखता है और हमें फार साइड नहीं दिखता है यूजुअली, ठीक है। खैर उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं ये साउथ पोल पर जो जहां पर भारत लैंड करने वाला है वहां पर अभी तक कोई भी जो देश है अपने लैंडर को लैंड नहीं करा पाया है। और अगर कोई सबसे नजदीक कोई देश रहा है साउथ पोल की तरफ जाने वाला, वो है नासा। यूएस का जो नासा है उसका सर्वेयर 7, मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर आप देख पाओगे, ये आप साउथ पोल के पास देखिए, ये है आपका सर्वेयर 7। तो ये बेसिकली क्या है ना, 40 डिग्री साउथ लैटिट्यूड यहां पर इसने लैंड कराया था। आपको पता ही होगा कि लैटिट्यूड कैसे नापते हैं, जैसे कि मान लो ये इक्वेटोरियल हो गया, ये 0 डिग्री है, ठीक है। जैसे जैसे आप नीचे आते जाओगे वो साउथ लैटिट्यूड होता है, ऊपर आप जाओगे तो नॉर्थ लैटिट्यूड होता है। तो इधर आप जाओगे 10 degree, 20 degree, 30 degree, 40 degree. तो ये वाला जो लैंड हुआ था वो 40 डिग्री हुआ था। और जो भारत जहां पर लैंड कराने वाला है वो आपका 70 डिग्री होने वाला है। टोटल 90 डिग्री तक होता है, आप सबको पता ही होगा। तो ये 70 डिग्री पर हम यहां पर साउथ साइड में लैंड कराने वाले हैं। और ये, ये जो हुआ था सर्वेयर 7, ये लॉन्च हुआ था 1968 में, जब वहां पर मून पर लैंड, लैंडिंग कराई गई थी। खैर यहां पर अब क्वेश्चन यह है कि कोई भी साउथ पोल पर क्यों नहीं जाता, मतलब ISRO से और भी ज्यादा एक्सपीरियंस्ड कई सारे स्पेस प्लेयर हैं, आपको पता ही है, यूएस का है, यूरोपियन यूनियन का है, ये आप देख रहे हो यूएस के बहुत सारे लैंड हुए, लेकिन आज तक कोई भी साउथ पोल पर क्यों नहीं गया, ये भी आपके मन में क्वेश्चन आएगा। देखो क्या है ना कि ज्यादातर मिशंस में सभी लोग इक्वेटोरियल रीजन में गए हैं, और जहां तक चाइना का मैंने बताया वो आपका far side of the moon गया है, जो कि पीछे के साइड है, जो हमें दिखता नहीं है। खैर यहां पर क्या है ना, सब लोग इक्वेटोरियल रीजन में वहां पर इसलिए जाना चाहते हैं क्योंकि वहां पर लैंड कराना आसान होता है, सेफ होता है, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं आती है। वहां का जो टेरेन है, जो लैंडिंग जो सरफेस है, वो बहुत ज्यादा खुरदुरा नहीं है, मतलब कि हाँ आप वहां पर लैंड करा सकते हो। टेम्परेचर भी हॉस्पिटेबल माना जाता है और वहां पर लॉन्ग लॉन्ग टर्म बेसिस के लिए आप इंस्ट्रूमेंट को वहां पर रख सकते हैं और ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा वहां पर एक और चीज ध्यान रखिएगा, बताया जाता है कि जो इक्वेटोरियल वाला रीजन है वहां पर बहुत स्टीप स्लोप्स नहीं है, बहुत ज्यादा अचानक से गड्ढा ऊपर नीचे इस तरह के स्लोप्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। हिल रीजन वगैरह वहां पर आपको नहीं है और सनलाइट भी ठीक ठाक रहती है। अब आपको पता ही है कि अगर हमें कोई भी इंस्ट्रूमेंट लंबे समय के लिए चलाना है तो वहां पर हमें लगातार सन सन जो रेज है, सन रेज वो चाहिए होता है, ताकि वहां पर जो सोलर पैनल लगे हैं उससे वो इंस्ट्रूमेंट काम कर सके। लेकिन जो पोल वाला रीजन है, जो पोलर रीजन है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, वो बहुत ज्यादा अलग है, डिफिकल्ट है और टेरेन भी बहुत ज्यादा मुश्किल है। कहने का मतलब है कि वहां पर कंप्लीटली डार्क रहता है कई हिस्सों में, तो मतलब जो नॉर्थ और साउथ पोल है वहां पर लंबे, मतलब कि वहां पर हमेशा ही डार्क रहता है, सूरज की रोशनी कई बार पहुंचती नहीं है, तो एक तो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। टेम्परेचर बताया जाता है कि 230 डिग्री सेल्सियस बिलो चला जाता है, नेगेटिव में चला जाता है, और सनलाइट नहीं होने की वजह से, लो टेम्परेचर बहुत ज्यादा होने की वजह से डिफिकल्टी होती है, आप इंस्ट्रूमेंट को बहुत लंबे समय के लिए ऑपरेट नहीं कर पाओगे। इसके साथ साथ वहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं, साउथ पोल में आपको बड़े बड़े गड्ढे देखने को मिलेंगे जिसको क्रेटर कहा जाता है, ये आप देख सकते हो। तो वहां पर इस तरह के गड्ढे हैं और जहां पर कभी भी सूरज की रोशनी पहुंची नहीं है। तो इसकी वजह से क्या है कि इतना डिफिकल्ट है कि कोई भी जल्दी वहां पर अपने जो जो इंस्ट्रूमेंट है उसको लैंड नहीं कराना चाहता। अब क्वेश्चन ये है कि अगर मान लो ये लॉन्च किया जा रहा है chandrayaan-3, ये भारत के लिए तो इंपॉर्टेंट है और पूरे दुनिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहां पर बताया जाता है कि जो पोलर रीजन है ना, जो पोल वाला रीजन है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल मून का, वो अभी तक अनएक्सप्लोर्ड है, मतलब बहुत ज्यादा हमें उसके बारे में पता नहीं है। तो जब तक हम वहां पर चीजों को लैंड नहीं कराएंगे, उसके बारे में जानेंगे नहीं, पता नहीं चलेगा। लेकिन कई सारे ऑर्बिटर मिशंस के माध्यम से हमें यह पता चला है कि वहां पर कई पोटेंशियल्स है, जो एविडेंस हमें सामने आए हैं उससे ऐसा लगता है कि वो रीजन काफी इंटरेस्टिंग है, हमें उसको एक्सप्लोर करना चाहिए। इनफैक्ट बताया जाता है कई सारे इंडिकेशंस के आधार पर कि आइस मॉलिक्यूल्स वहां पर जो है पाए जाते हैं नॉर्थ और साउथ पोल में। और 2008 का जो चंद्रयान 1 मिशन लॉन्च किया गया था उसने भी यहां पर प्रेडिक्ट किया था, इंडिकेट किया था कि जो प्रेजेंस ऑफ वाटर है वो बेसिकली आपको पोलर रीजन्स के साइड देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि why don't some polar region receive sunlight. मैंने आपको बताया ना कि जो पोलर रीजन है वहां पर अक्सर अंधेरा रहता है, सूरज की रोशनी पहुंचती नहीं है कई सारे हिस्सों में। उसका मेन कारण देखिए वो है आपका जो टिल्ट है। आपको पता ही होगा पृथ्वी जो है वो अपने एक्सिस से लगभग 23.4 डिग्री से डिग्री जो है वो टिल्ट आपको देखने को मिलेगी। तो ये ये इसका नॉर्थ पोल है पृथ्वी का और ये वाला साउथ पोल है, यहां पर है, टिल्टेड है। लेकिन अगर हम चांद की बात करें तो वो बहुत ज्यादा टिल्टेड नहीं है, इट इज जस्ट डिग्री टिल्टेड। तो वहीं पर लगभग आप कह सकते हैं कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल देखने को मिलता है उसी एक्सिस के ऊपर। और इसकी वजह से सूरज की जो रोशनी आती है उसकी वजह से ऊपर वाला जो, जैसे कि आपको पता ही होगा पृथ्वी में भी नॉर्थ पोल में सूरज की रोशनी इसीलिए पहुंच पाती है क्योंकि वो टिल्टेड है। जब सूरज नदर्न हेमिस्फीयर की तरफ रहता है एक प्रकार से, जो अपीयरेंस हमें दिखता है ना जब जब रिवॉल्व कर रहा होता है पृथ्वी सूरज के, तो उस समय क्या होता है कि जब सूरज की ज्यादातर रोशनी नदर्न हेमिस्फीयर में रहती है तो वो रोशनी नॉर्थ पोल तक भी पहुंच जाती है। तो छह महीना यहां पर रोशनी होती है और फिर आगे छह महीना सदर्न पोल पर रोशनी होती है। ये आपको पता ही होगा, आपने ज्योग्राफी पढ़ा होगा। लेकिन क्योंकि चांद टिल्टेड नहीं है, इसकी वजह से नॉर्थ और साउथ पोल में हमेशा ही लगभग अंधेरा रहता है। तो ये सबसे बड़ा रीजन और इसीलिए उसको परमानेंटली शैडोड रीजन भी कहा जाता है। तो देखते हैं कल जब ये लॉन्च किया जाएगा और उसके बाद फाइनली लेट्स होप कि इस बार सक्सेस हासिल होगी और 23 अगस्त को हम लैंड करा पाएंगे रोवर के साथ साथ। ठीक है, लेट्स सी क्या होता है आगे, बट आई होप कि इससे आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि मून से रिलेटेड दो स्टेटमेंट मैंने दिए हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए कौन सा करेक्ट है। इसका सही उत्तर आपको, आपको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।